अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to sharel's kitchen. आज हम आपके साथ अपने किचन में बनाएंगे Afghani egg korma. ये रेसिपी हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे और ये बहुत ही tasty बनेगी। तो चलिए हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तीन मीडियम साइज़ की प्याज को हमने स्लाइस में काट लिया। दस काजू हमने पूरे लिए हैं, पूरे पूरे काजू हैं। दो इंच का अदरक का टुकड़ों में काट लिया है। एक गठिया हमने लहसुन को छील लिया है और सात से आठ हरी मिर्चें ले ली हैं। कढ़ाई में दो टेबलस्पून हमने ऑयल गरम कर लिया। इसमें हम लहसुन और अदरक को डाल देंगे और कुछ सेकंड के लिए इसको चलाते हुए सौटे कर लेंगे। अब हम इसमें प्याज भी डाल देंगे। तो देखिए, प्याज और हरी मिर्च हम सारी डाल देंगे और अभी काजू को छोड़ देंगे और इसको 30 सेकंड के लिए चलाते हुए फ्राई करेंगे। अब इसको हल्का सा सौटे करने के बाद इसमें हम काजू भी डाल देंगे और साथ में काजू को भी हमें फ्राई कर लेना है। तो देखिए, हमने इसमें काजू डाल दिए हैं। ये पूरे पूरे काजू हैं, इसलिए मैंने दस लिए थे। अगर आपके हाफ हों तो आप इसमें सत्रह से अठारह काजू ले लें। अब इसको हम चलाते हुए अच्छे से प्याज सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लेंगे। तो देखिए, हमारी प्याज जो है चलाते चलाते फ्राई हमने करी है। ये ट्रांसपेरेंट भी हो गई है और ये अच्छी से सॉफ्ट भी हो गई है। तो इस स्टेज पे हम फ्लेम को ऑफ कर लेंगे और इसको ठंडे होने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडी हो जाएगी तब हम इसको मिक्सी के जार में डालकर पीसेंगे। तो देखिए, प्याज हमारी ठंडी हो चुकी है। हम इसको मिक्सी के जार में डाल देंगे और साथ ही साथ हमने देखिए एक मुट्ठी हरा धनिया डंठल समेत डाल दिया है। इसको अच्छे से वॉश करके डालें। अब हम इसमें आधा कप पानी डाल देंगे और इसको ढककर एक फ़ाइन पेस्ट इसका बना लेंगे। तो देखिए, हमने इसको पीस लिया है। कितना फ़ाइन पेस्ट हमने इसका बना लिया है। अब इसमें हम एक कप दही डाल देंगे। देखिए, ये मीठा दही है, इसको मैंने डाल दिया। और चार टेबलस्पून हम घर की मलाई डाल दें, या आपके पास मलाई ना हो तो फ्रेश क्रीम इसमें चार टेबलस्पून डाल दें। और डालकर मिक्सी को बहुत ज़्यादा नहीं चलाएंगे, बस थोड़ा ही चलाएंगे ताकि ये मिक्स हो जाए। बस इतना ही हमें इसको चलाना है, नहीं तो हमारी दही फट सकती है। अब देखिए, अंडे को हमने बॉईल कर लिया। हमने छः अंडे ले लिए हैं और फोक से इस तरह से इसमें होल कर देंगे ताकि फ्राई करने के टाइम ये फटे ना। तो देखिए, हमने इस तरह से इसमें छेद कर लिए। अब कढ़ाई में हमने चार टेबलस्पून ऑयल डाल दिया। इसमें हम अंडे को फ्राई करेंगे। तो एक एक करके हम इसमें अंडों को डाल देंगे।
अंडे डालकर हमें इसको फ्राई कर लेना है। तो इसको देखिए इस तरह से हम शेक करते हुए अलट पलट कर देंगे। इसी तरह हमें अंडों को फ्राई कर लेना है। जब एक अच्छी लेयर इस पर आ जाएगी तब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो देखिए कुछ मसाले हम इसमें अब डालना शुरू करते हैं। तो देखिए क्वार्टर टीस्पून हम इसमें हल्दी डाल देंगे, क्वार्टर टीस्पून पिसा धनिया और क्वार्टर टीस्पून ही इसमें पिसी हुई लाल मिर्च डाल देंगे और क्वार्टर टीस्पून इसमें हम नमक भी डाल देंगे। अब डालकर इसको अच्छे से शेक करते हुए मसाले को अंडों के साथ फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसको नहीं जलाना है, मसालों को ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का सा ये देखिए पक गया है। अब हम फ्लेम ऑफ कर देते हैं। दूसरी कढ़ाई में हमने 100 एम एल ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया। चार लौंग, चार इलायची, एक छोटा दालचीनी का पीस और छोटा सा जावित्री का पीस हमने इसमें डाल दिया। बहुत ही छोटा सा जावित्री का पीस डालेंगे और 30 सेकेंड के लिए सौटे कर लेंगे। अब जो हमने ग्रीन पेस्ट पीस कर रखा है वो हम इसमें पूरा डाल देंगे। तो इस तरह स्पून चलाते हुए हम सारा पेस्ट डाल देंगे। देखिए सारा पेस्ट हमने इसमें अच्छे से पोंछ कर डाल देना है। थोड़ा सा पानी भी हम मिक्सी में हिलाकर डाल देंगे ताकि पेस्ट हमारा वेस्ट ना जाए। और इस मसालों को हमें अच्छे से भूनना है। तो कुछ मसाले हम और मिलाते हैं। एक टीस्पून काली मिर्च, एक टीस्पून चाट मसाला और एक टीस्पून ही हमने नमक डाल दिया। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसको हमने मिक्स कर दिया है और ढककर मीडियम फ्लेम पर हम इसको भुनने के लिए रख देंगे। बीच में एक दो बार चला भी दें क्योंकि ये काजू है इसमें तो ये लग सकता है। देखिए ऑयल सेपरेट हो गया है और मसाला अच्छे से भुन चुका है। इस स्टेज पे हम इसमें जो अंडे हमने फ्राई करे थे, ऑयल समेत मसाले समेत पूरे अंडे हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। अब हमें ग्रेवी इसमें बनानी है, तो आप अगर चाहें तो ऐसे ही गाढ़ी गाढ़ी ग्रेवी रखें और अगर आपको पतली करनी है तो एक कप पानी मैंने इसमें डाल दिया अपने हिसाब से। आप अपने हिसाब से इसकी ग्रेवी बना सकते हैं। हल्के हाथों से चला देंगे और इसमें एक बॉईल आने का इंतज़ार करेंगे। इसी स्टेज पे हम एक टीस्पून रोस्टेड कसूरी मेथी को हाथों पर लेकर रब करते हुए डाल देंगे, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आप इसको ज़रूर डालें। अब देखिए बॉईल आ गया है। हम इसमें क्वार्टर टीस्पून गरम मसाला भी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसको ढक देंगे और लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए दम लगा देंगे धीमी आंच पर। फिर फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ढका रहने देंगे। अब देखिए पाँच मिनट के बाद हमने इसको खोला।
ऑयल इस पर सेपरेट हो चुका है, ये बनकर तैयार है। हमारा अफ़गानी अंडा कौरमा बनकर तैयार है। बहुत ही tasty और मज़ेदार बना है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि इसी तरह आपको मैं अपनी नई नई रेसिपी पेश करती रहूँ। दुआओं में याद रखें। फिर मिलूँगी मैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।